वैलोटूम बेक तूरल Gesetz स्वागत करता हूं आए वाद आपका स्वाधां होने वाला है चार जून से आपका एक्जाम स्टार्ट हो रहा है और कुछ रीजन और डीजन के आपके आगे हैं वेस्टरं रीजन साउ Using कुछ रीजन काहक हैं काज वेस्ट रिजिन का बाकी है तो आपके जल्द से जल्द आपको दे दिये जाएंगे आपको पता लग जाएगा आपका एग्जाम डेट आपका सिटी आपको सब को पता चल जाएगा तो भाहिज यह दस दिन अब आपको क्या करना है क्योंकि यार इन दस दिन में होने तो कुछ वाला नहीं है जदा अगर आप पहले से आपने सारी त्यारी कर रखी है तो फिर एक बूस्ट अप मिल जाता है कि इन दस दिन में हम आपको ब्रश अप कैसे करें तो आज की वीडियो बस इसी वीडियो में बताता हूँ देखिए सबसे पहले तो आपके सारा सेक्शन आपका जीके हो गया आपका रीजनिंग सेक्शन हो गया मैट सेक्शन हो गया आपका और आपका इंग्लिश एक्शन तो यह चार सेक्शन तो जो आपको रिवाइस करना है जीके सेक्शन तो जीके मे आप जितना हो सके maximum आप चीजों को revise कीजिए आपने जितने चीजें पढ़ी हैं वो सारी आप एक बार revise कीजिए क्योंकि जी के सबसे ज़्यादा आपका कम टाइम में scoring पार्ट रहेगा इसके लावा मैंस में अभी तो आप 10 दिन में कुछ नहीं कर पाओगे लेकिन मैंस में जितनी important important आपके formula है वो सारे आप पढ़िए geometry and mensuration में जितने important formula थे देखे मैंने अपनी geometry and mensuration की जितनी playlist है उसमें सारे मैंने आपको formula बताये हुए है आपके हर short trick के formula मैंने आपको बताये हुए तो वो आप notebook में लिख लीजिए इसके लावा मैंने आपको direct भी वीडियो बनाई है कि direct आप video उसमें formula आप देख सकते हो कि top 10 geometry formula तो आप वहां पे मेरी playlist में जाके देख सकते हैं तो trapezium के जैसे 5 properties मैंने आपको बताये थी 5, 6 property वो आप direct याद कर लिजिए रोहमबस के आप property याद कर लिजिए इसके लावा effective discount जो होता है effective percent वो बहुत important होता है तो effective percent आप सभी को पता effective percent किस तरीके से निकालतने जैसे आपका एक number है x इसका effective percent आपको निकालना है तो x plus x plus x into x by 100 तो यह आपका formula रहता है दो quantities का a और b effective percent जो हो आपका तब लगता है जब आपकी दो quantity एक quantity में change करके अगर उस quantity को आप double कर दो उसको मतलब दो के effect से एक quantity और एक दूसरी quantity मिलके दो quantity मिलके एक combined effect को जब वो करें change करें जैसे for example मैं आपको बताऊं जैसे आपकी radius change कर दिया आपने तो आपको बताना है कि कितने percent area change हुआ होगा अब area का आपको पता है pi r square होता है यानि कि radius जो है वो दो बार आ गया यानि दो बार radius को change करके आप effective percent का concept लगा सकते हो तो effective percent आपको मेरे क्याल से 9 से 10 चीजों में लगता है effective percent तो मेरे क्याल से आप सभी को पता होगा अगर नहीं पता मैं effective percent के वो 10 question आपको अगर करवा हूँ तो आप बता दीजीगा comment करके मैं वो 10 question आपको करवा दूँगा एक सबसे जदा आपको ये जो 10 दिन है सबसे जदा अपने आपको motivate रखना है देखे कोई भी काम आप लगा लीजिए आप कोई भी काम कर रहे हो whether छोटा है बड़ा है it doesn't matter लेकिन अगर आप काम करते हो खुशी से तो ही आपको चीज मिलती है otherwise अगर आप कोई मजबूरी मे काम कर रहे हो तो आपको नहीं मिलेगा अगर आप यह सोच रहे हो कि मैं मजबूरी में त्यारी कर रहा हूं मुझे नहीं कुछ लग रहा है काश हो जाए तो भाई फिर तो भूल जाईए जब तक आप खुश नहीं होंगे किसी भी चीज को लेकर के तब आप कोई भी चीज हासिल नहीं कर सकते यह आप मेरी बात आज ही लिखवा के देख लिजिए अगर आप खुश हैं मोटिवेटीड हैं तो ही आप एक्जाम करेक कर वाएंगे और यह दस बारा दिन पंदरा दिन आपको खुशी खुशी जो हो सारे कौनसाइप्ट आपको क्लियर करने हैं मैं आ आपकी वोकव होगी इन पर सबसे ज़्यदा अपको ध्यान देना है और एक मैथ में आपको बताए जितने भी आपके फोरूम ले हैं उन पे ध्यान देना है एक्टिव परसेंट के मैंने 10 को बताएं कि 10 तरह के परसेंट में जैसे आपको इस तरह के आते हैं कि जो शूगर है उसका प्राइज आप 10% कर दिया तो कंजप्शन हम कितनी परसेंट इंक्रीज करें तो इसमें भी आपका इफेक्टिव परसेंट का कॉंसेप्ट लगता है प्रोफिट और लोस की कुछ कोश्चन है इसके लावा कंपाउंड इंट्रेस्ट के कोश्चन में आपका आप चाहते हैं मैं इस पर वीडियो बनाओं तो बताना एक इस तरह के कोश्चन भी स्टुडेंट को बोदर सम कर रहे थे कि जो आपका परफेक्ट स्क्वेर है एक नंबर परफेक्ट स्क्वेर कैसे हम देख पाएंगे तो इस पर भी मैंने एक और आपके लिए वीडियो बनाई हुए है जिसे नहीं देखी तो कमेंट करेंगा मैं उनको बताओंगा कि कहां पर है वो वीडियो जो आपका डिजिटल सम है वह आपका कितना होना चाहिए 0124 और 7 यह डिजिटल सम अगर आपका आ गया तो वह नंबर ओल्वेज आपका परफेक्ट स्क्वेर होता है कई बार क्या होता है आपकी 2-3 ओप्शन ऐसे आज़ते हैं जिसमें यह आपके सारे ओप्शन मैच करते हैं तो उसके बाद फिर मैने एक और ऐलिमिनेशन आपको मैथड बताया था ऐलिमिनेशन मैथड बताया था कि आप क्या करिए वो जो नंबर आपको ओप्शन में दिय परफेक्ट स्क्वेर है अगर वह एवन है तो हम कह नहीं सकते तो हमें फिर से चेक करना पड़ेगा या फिर एक और तीसरा तरीका मैंने आपको बताया था कि इक से चोबीस का जब आप स्क्वेर करोगे एक से चोबीस तक्यूक्त चुट होगी चैक कर सकते हो और एक से थर्टी तक का स्क्वेर पता होना चाहिए तो 1-30 तक के square root जो है वो आप sorry square जो है वो आप रट लीजिए 1-30 के cube आप 20 तक रट लीजिए आपके cube आपको पता होने चाहिए या फिर at the most आपको 15 तक तो cube आपको पता होने चाहिए तो ये आपको इतना करना है इसके लबाद स्टूडेंट पूछ रहेते कि CPO का भी देख सेटने है तो 11 के 11 सेट आपको solve करने है math का level बिल्कुल वैसा ही आएगा इससे ज्यादा उपर निच नहीं होने वाला ठीक है और इसके लाबा मैंने एक चीज़ और नोट की है आपका सबसे पहला जो TCS ने exam conduct करवाय तो सबसे स्टार्टिंग का था वो ये phase 6 के आपके examination थे वो अलग अलग level पे थे आपका 10th level का था 12th level का था graduation level का था तो उसमें एक चीज़ देखी गई थी कि थोड़ा से banking pattern follow किया जा रहा था फिर इसके बाद आपके दूसरे और exam हुए आपका GD को unstable हुआ तो banking pattern और कम हो गया इसके लाबा फिर आपका CPO आप खुद ही download करके दे banking जैसा थोड़ा वो देखने को मिले आदरवाइस पूरा का पूरा आपका जैसे CP जब vendor होता था तो वो कंड़क्ट करवाता था आपका exam तो बिल्कुल वैसा ही pattern रहेगा GKGS का मैंने आपको बता दिया और इसके लाबा current affairs देखे current affairs में अभी ज्यादा कुछ तो आप अपनी सारी वह बन जाती है तो आपको में में सी एक सर्च मारिएगा कि डेड़ सो कोश्चन की एक शोड जो है ना PDF मैंने एक शेर भी की थी फरवरी मंत की वह आप चैनल पर जाके देख सकते में मेरे या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं तो उसमें इस त इतने से चार महीने के हिसाब से आपके लगभग 500-600 कोश्चन बनेंगे इतना कर लीजिए फिलहाल तो उतना बहुत है और मैंने भी अपनी प्ले लिस्ट में कुछ इंपोर्टन चीज़े डाली है जिसे नोबल प्राइज होगे एशिन गेम से रिलेटिट पैर ओलंपिक ग जीत रही है इसके लाब जो चार जून का आएगा सारे अनलिसस आपको प्रोवाइड करूंगा और मेंस की तो मैं बहुत आपकी बहुत से बहुत प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ डिजिटल पन मैं खरीदने वाला हूँ भाई आप लोग मेरी हेल्प करो ना करो पर डिज अगर आप लोग थोड़ा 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 करते हो अगर एक बंदा मैक्सिम दस या पंदर उरुपे भी करता है तो भई मैं डिजिटल पैन ले पाऊंगा तो अगर करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्रिप्शन मिल जाएगा अगर आप चाहते हैं करना कॉंट्रिबूट तो कर दीजिए तो मैं जल्द से जल्द आपके लिए फिर वीडियो बनाया करूंगा और एनलीसिस आपको प्रवाइट किया करूंगा क्योंकि मेरा काम काफी असान हो देता हैं सारे के सारे सोल करवा देता लेकिन इतने कोस्टन्स हैं वो युट्ध भूल जाहिए आप अब हमी जितना पड़ह है वो उतना करिए सारे कंसेप्ट आपके रिवाइस कीजिए जीरे से ज़ते कास्टी एड़ी सीन ध्युक्ति अइस जुजिए निस्जिए कन बोगे जैए में देखोर क्या जाएगा अप्जूरूर देखेगा हर चीज पोसिबल है बस आपको मोटिवेट रहना है only I can change my life no one can do it for me ये याद रखेगा एक बार हासिल कर ली चीज तो उसके बाद आपको अपना भविश्य तया करना है सो मोटिवेट रहिए पढ़ते रहिए ख्याल रखे हमेशा आपके साथ बना रहूंगा लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना बहुत अच्छा लगता है धन्यवाद